बिगिनर्स के लिए GTA Online में पैसे कमाना काफी इजी हो चुका है और इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि जो kosatka है अपनी वो एक दिन में आपको कैसे बाय करनी है। बस छह घंटे आपको ग्राइंडिंग करनी पड़ेगी, उसके बाद जो kosatka है वो आप ले पाओगे। सो गाइज इस वीडियो में मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा कि भाई डबल मनी डबल आरपी का यूज करके इस हफ्ते, अब तीन दिन और बचे हैं, यानी कि थर्सडे तक आपका डबल मनी और डबल आरपी होगा जो कार्गो पे है, तो भाई उसका यूज करके, और उसमें वीआईपी वर्क भी है, तो उसका यूज करके भाई आप एक दिन में जो है वो kosatka ले, ले, ले सकते हो और अगले दिन आप जो है वो ग्राइंड कर सकते हो किसके लिए, अपने ऑपरेसर के लिए। तो भाई एक बार आपके पास kosatka आ गई तो भाई आपके पास पैसे ही होंगे। तो इस वीडियो में मैंने एक नया कैरेक्टर भी बनाया है ताकि आप जो आपको मैं एकदम स्टार्टिंग से बता पाऊं कि कैसे इसको ग्राइंड करना है। तो आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, जब आप इस गेम को नए मतलब खोलोगे, जब आप एक कैरेक्टर बनाओगे और गेम में आओगे तो आपको गेम ना एक पूछेगा, जब आप ऑनलाइन लोड होगे तो आपको ट्यूटोरियल फॉलो करना है कि नहीं, तो आपको नहीं करना है क्योंकि यार आपको कुछ एक्स्ट्रा ऐसे मिशंस करने पड़ेंगे और फिर आप बाद में जाके आपके लिए गेम खुल जाएगा। तो आपको वो ट्यूटोरियल से जो सब वो स्किप कर देना है, बस उसमें कट सीन होता है, लमार आता है एंड ऑल that, एक रेस होती है लमार के साथ, तो वो सब आपको स्किप कर देना है। आप कर भी सकते हैं अगर आपको मतलब जानना है कि GTA Online क्या है, बट ये एकदम मुझे वेस्ट ऑफ टाइम लगता है। सो भाई आप जब फुल्ली आ जाओगे, सारे आपके मैप में जो सारे दुकानें खुल जाएंगी, सारे कुछ आपको दिख जाएगा मैप में, तो भाई तब आप जाके एकदम फ्रीली रोम कर सकते हो, तब आप जो है वो बिजनेस अपना कर सकते हो। और अगर आपके पास जो है वो क्रिमिनल एंटरप्राइज स्टार्टर पैक है तो आपको जो है वन मिलियन तो ऐसे ही मिल जाएगा, यानी कि दस लाख डॉलर जो है आपको फ्री में मिल जाएगा। तो आपको कितने, बस आपको कितने और बारह लाख डॉलर जमा करने हैं ताकि आप जो है वो kosatka ले पाओ। तो kosatka लेने के लिए यार सबसे पहले आपको इस हफ्ते जो डबल मनी और double RP V I VIP work पे चल रहा है वो आपको करना है। अब ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनके जिनके पास क्रिमिनल एंटरप्राइज स्टार्टर पैक नहीं है, या फिर जिनको स्टार्टिंग में वो वन मिलियन डॉलर नहीं मिले हैं, वो वो बस ऐसे ही आ गए हैं मेरे जैसे। जो बहुत सारे प्लेयर्स यार क्या करते हैं, वन मिलियन डॉलर मिल भी जाते हैं लेकिन वो उनको उड़ा देते हैं, उनको ये कर देते हैं। तो भाई मैं ये वीडियो उनके लिए बना रहा हूँ जिनके पास स्टार्टिंग से कुछ पैसे नहीं है। तो सबसे पहले आपको चीज़ क्या करनी है, सबसे पहले आपको पचास हज़ार डॉलर जमा करने होंगे अपने बैंक अकाउंट में। आप पचास हज़ार डॉलर क्यों करने, क्योंकि आप जो है वो वीआईपी रजिस्टर कर पाओ, क्योंकि यार पचास हज़ार डॉलर चाहिए होते हैं आपको वीआईपी वर्क करने के लिए। और इस हफ्ते वीआईपी वर्क यानी कि हेड हंटर और जो साइट सीयर है अपना उसके ऊपर चल रहा है डबल मनी। तो भाई ये अगर ये मिशंस जो है आप तीन से चार बार भी कर लोगे ना भाई इस हफ्ते, ठीक है, तो भाई आपके पास काफी अच्छा जो है वो इनकम आ जाएगा। लेकिन हमको क्या चाहिए, हमको पचास हज़ार पहले जो है वो इकट्ठा करने हैं ताकि हम ये मिशंस जो कर पाए। तो हमको ये मिशंस करके हमको क्या करना है, एक ऑफिस खरीदना पड़ेगा। अब अगर आपके पास क्रिमिनल एंटरप्राइज स्टार्टर पैक है तो भाई आपको ऑफिस तो फ्री में ही मिल जाएगा। उसके बाद आपको एक कार्गो वेयर हाउस खरीदना होगा। अब वीआईपी वर्क पे डबल मनी है, मतलब आपको जो है वो सबसे चीप वाला ऑफिस लेना पड़ेगा जो कि आई गेस वन मिलियन का आता है, जो कि मेज बैंक वेस्ट वाला है, तो आपको वो वाला ऑफिस लेना पड़ेगा। अब सबसे पहले आपको अगर फिफ्टी थाउजेंड इकट्ठा करना है तो आपको क्या करना है भाई, आपको जो है वो ट्रिपल मनी और ट्रिपल आरपी या फिर डबल मनी जो भी रेसेस चल रहे हैं कॉन्ट्रैक्ट जॉब से वो करना है, क्योंकि ये सबसे फास्टेस्ट तरीका है आपके जो फर्स्ट फिफ्टी थाउजेंड है उनको इकट्ठा करने के लिए। तो भाई आपको जो है वो अपने जॉब्स में जाके देखना पड़ेगा कि क्या ट्रिपल मनी पे आ रहा है। इस हफ्ते जो है वो ट्रिपल मनी पे है। हमारे जो एयर व्हीकल्स की जो रेसेस होती हैं वो इस हफ्ते ट्रिपल मनी पे है। तो भाई मैं ये एयर व्हीकल्स की जो रेसेस है वो कर रहा था। अब ये यार पता नहीं क्यों मैं इसको पहली बार कर रहा था तो मुझे पता नहीं कि ये सोलो भी लॉन्च हो रहे थे, मतलब मैं अगर अकेला ही इस पर ये कर लूँ तो ये अकेले भी लॉन्च हो रहे थे, तो मुझे पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा था, लेकिन यार मैं इन अकेले ही कर रहा था इन सारे रेसेस को। तो भाई इस इसमें मुझे बस तीन रेसेस करने पड़े, तीन से चार रेसेस मुझे करने पड़े और भाई मैं एकदम बहुत क्लोज पहुंच गया जो है। ऑलमोस्ट आप राउंड के लिए पकड़ लो कि पांच रेसेस मुझे करने पड़े, राउंड ऑफ अगर हम पकड़ेंगे तो पांच रेसेस मुझे करने पड़े और भाई मुझे मेरे फिफ्टी थाउजेंड जो है वो मिल गए। बस मुझे ये पंद्रह मिनट लगे इन रेसेस को जो है वो ख़त्म करने के लिए। पंद्रह मिनट में मैं फिफ्टी थाउजेंड तक यहाँ पर पहुँच गया। और गाइज अगर आपको नहीं मिलता है, मतलब अगर ये वीडियो आप लेट देखते हो तो भाई अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड करना है तो भाई आप सिमियन के कॉन्ट्रैक्ट मिशंस कर सकते हो। सिमियन के कॉन्ट्रैक्ट मिशंस भी काफ़ी इजी है और आपको काफ़ी ज़्यादा पैसे दे देंगे। बस आपको यार पचास हज़ार तक पहुंचना है। पचास हज़ार तक आप, आप जो है वो एक बार पहुंच गए तो बस आपको जो है वो वी आई पी वर्क करना है। और वी आई पी वर्क इस हफ्ते जो है वो डबल मनी पे चल रहा है, यानी कि आपको जो है ऑन एन एवरेज आपको जो है फोर्टी वन थाउजेंड डॉलर के से फोर्टी एट थाउजेंड डॉलर या फिर फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर के बीच में जो है वो आपको मिल सकते हैं पैसे, ठीक है। तो इन इस रेंज में आपको जो है साइट सीयर और हेड हंटर यानी कि जो वी आई पी वर्क है हमारा वो आपको पैसे देंगे। अब एक बात आपको ध्यान में रखनी कि आपका जो पैसा है, यहाँ पे मैंने सब कुछ मेरे जो पैसे है वो मैंने कंप्लीट कर लिए हैं, मैंने जमा कर लिए हैं। और उसके बाद जो है अब आपको क्या करना है, सबसे पहले जो चीज़ है आपको अपने पैसे डिपॉजिट करना है अपने बैंक अकाउंट पे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं जो आप नीचे पैसे देख रहे हो वो मेरे दूसरे अकाउंट के, तो हम जब नया कैरेक्टर बनाते तो वो दूसरे अकाउंट के साथ एक ही बैंक अकाउंट शेयर करता है। तो आप ये देख सकते हैं कि मैंने सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर्स है वो कमाए हैं और मैं इसको डिपॉजिट कर रहा हूँ। तो इसके बाद जो है मेरा जो वीआईपी वर्क के लिए मैं रजिस्टर कर पाऊंगा, क्योंकि यार फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तो चाहिए। तो आपको क्या करना है, इंटरेक्शन मेन्यू खोलना है, एम दबाकर सिक्योर सब में जाना है और वहां पे करना है रजिस्टर एज अ वीआईपी।
अब आप रजिस्टर एज ए वीआईपी हो गए, वापस से सिक्योर सर्व में जाना है, वीआईपी वर्क में जाना है और वहां पर आपको लॉन्च करना है हेड हंटर या फिर साइट सीयर। अब हेड हंटर काफी मुश्किल हो सकता है और काफी इजी भी हो सकता है अगर आप बिगिनर हो तो, ठीक है। तो अगर आपको मतलब हेड हंटर जरा सा मुश्किल जाता है तो भाई आपको क्या करना है, आप एक स्नाइपर उठा सकते हो और सीधा स्नाइप कर सकते हो। लेकिन यार मैं आपको ये रेकमेंड नहीं करूंगा क्योंकि यार इसमें जो है आपका एम काफी अच्छा होना चाहिए। तो भाई आप, मैं उन्हीं लोगों को सजेस्ट करूंगा जो जो मतलब काफ़ी उनका जिनका एम अच्छा है, तो वही लोग जो है हेड हंटर कर सकते हैं। लेकिन यार हेड हंटर आपको करना ही है, ऐसे मत सोचना कि हेड हंटर मुश्किल है सो आपको नहीं करना है। हेड हंटर काफ़ी ईजी हो सकता है, बस आपको जो है चार टारगेट मिलेंगे हेड हंटर में, दो टारगेट जो है वो एक जगह पे खड़े रहते हैं और दो टारगेट जो है वो कार में चलते रहते हैं। तो भाई हेड हंटर करने के लिए आपको जो है इन चारों टारगेट्स को मारना पड़ता है और बस आप जीत गए, आपको पैसे मिल जाएंगे। तो जो दो टारगेट होते हैं जो कार में चलते रहते हैं, वो जो तुम आपका टारगेट जो होता है वो हमेशा गाड़ी चला रहा होता है, तो आपको सीधा ड्राइवर को मार देना है। बस आपको टारगेट एक बार मर गया तो बस दैट्स इट, आपका एक टारगेट डाउन हो गया। तो बस आपको क्या करना है, अपने टारगेट को खत्म कर देना है और नेक्स्ट टारगेट के ऊपर जाना है। अब हेड हंटर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा, आप जो है वो एक माइक्रो एसएमजी ले लीजिए गन शॉप से, भाई ये सस्ती मिलती है और इसमें आप एक्सटेंडेड क्लिप लगा लीजिए और भाई आप जस्ट गुड टू गो। तो आपको जो है वो एसएमजी लेनी है, माइक्रो एसएमजी। अगर कोई और कार्बाइन राइफल जैसे आप, अगर आपके अनलॉक हो जाती है तो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। तो बस आप इसके बाद जो है वो आपको अपना जो हेड हंटर का मिशन है वो स्टार्ट करना है। इंटरेक्शन मेन्यू से आपको एम प्रेस करना है अपने कीबोर्ड पे। आप वीआईपी एज ए रजिस्टर हो चुके होगे तो भाई बस आपको एम जो है वो रजिस्टर एम दबाकर जो है अपने वीआईपी वर्क में जाकर आपको जो है हेड हंटर जो है वो स्टार्ट कर देना है। एक बार आपने हेड हंटर स्टार्ट कर दिया तो चार टारगेट्स आपके मैप में आ जाएंगे। तो भाई अगर आप ये इनवाइट ओनली में करते तो भी ये चल जाएगा, आपको ये कंपलसरी नहीं है कि आपको वीआईपी वर्क जो है वो पब्लिक लॉबी में ही करना है, इनवाइट ओनली में भी आप जो है वीआईपी वर्क कर पाओगे। अब यहाँ पे जो है वो एक टारगेट मेरा यहीं पे पास में है, तो भाई आपको जो है बस टारगेट जो होता है उसको उड़ाना है, उसके साथ में दो तीन और जो बंदे होते हैं उसके बॉडीगार्ड, तो भाई वो जो है वो बहुत खतरनाक होते हैं, तो उनका एम बहुत खतरनाक होता है। तो आपको अगर टारगेट दिख रहा है दैट्स इट, मैंने यहाँ पे उसको मार दिया एंड मेरा एक टारगेट डाउन हो गया। तो आपको बस टारगेट को उड़ाना है और भाई आपको आगे बढ़ जाना है। अब ये मेरा दूसरे टारगेट पे आ गया। अब ये एक मूविंग कार में है, तो बस आपको ड्राइवर के ऊपर एम करना है और दैट्स इट गाइस. ये मेरा जो है वो टारगेट खत्म हो गया, ड्राइवर को मार दिया मैंने। अब इसके जो बंदे होते हैं वो बहुत खतरनाक होते हैं, सो भाई बहुत जल्दी से आपको निकलना पड़ेगा। अब मैं आपको जो है वो एक बाइक रिकमेंड नहीं करता हूँ, क्योंकि यार अब बाइक से अगर आपकी ड्राइविंग अच्छी नहीं तो आप बाइक से ना बहुत जल्दी गिर जाओगे। तो आप अगर आपके पास क्रिमिनल एंटरप्राइज स्टार्टर पैक है तो आप जाकर ना उसमें से टरिस्मो आर करके एक कार आती है वो खरीद सकते हो, या फिर एलिगी एट करके एक, एक और कार आती है, तो आप ये दो कार ले सकते हो डे टू डे, मतलब बिगिनिंग के, के लिए ग्राइंड करने के लिए। तो ये दो कार्स बहुत ही अच्छे हैं, आपको बिगिनिंग में ग्राइंड बहुत हेल्प करेंगे ग्राइंड करने के लिए।
तो यहाँ पे जो है आपको यार 14-15 मिनट का टाइम दिया होता है, तो आपको 15 मिनट में जो है वो 4 टारगेट्स उड़ाने होते हैं। तो यहाँ पे मेरे 2 टारगेट्स हो गए और आपको और 2 टारगेट ऐसे उड़ाने हैं, तो भाई आप जीत जाओगे। अब यहाँ पे जो है मेरा लास्ट टारगेट बचा है और लास्ट टारगेट को बस मुझे क्या करना है, मार देना है। अब यहाँ पर मैं ड्राइवर के ऊपर एम किया और मुझे मिल गए $42,000। अब ये जो है वो ये स्टेप आपको रिपीट करनी है। अब यहाँ पे एक बार आपने अगर हेड हंटर कंप्लीट कर लिया तो भाई इसके ऊपर 10 मिनट का कूल डाउन लग जाएगा, 10 मिनट का कूल डाउन लगेगा। और अगर आप दूसरा कोई वीआईपी वर्क स्टार्ट करना चाहोगे तो उसके ऊपर 5 मिनट का कूल डाउन होगा। यानी कि अगर आपको हेड हंटर हो गया और आपको साइट सीयर अब लॉन्च करना है तो साइट सीयर पे 5 मिनट का जो है वो कूल डाउन लगेगा। अब यहाँ पर जो है हम बात करते हैं साइट सीयर की, और साइट सीयर में यार कुछ नहीं यार, साइट सीयर काफी इजी है, बस आपको यार ये इसकी लोकेशंस जो है वो जरा सी दूर मिल जाती है। तो यार इसकी लोकेशंस दूर मतलब आपको जो अगर टैकल करना है तो भाई इसको आप क्या कर सकते हो, एलेगी 8 यूज कर सकते हो, या फिर टरिस्मो आर करके एक कार आती है वो यूज कर सकते हो, या फिर आप एक चॉपर यूज कर सकते हो। मैंने अपने पहले वाली वीडियोस में बताया है कि कहाँ पर चॉपर की लोकेशन होती है, तो आप वो यूज कर सकते हो फास्ट ट्रैवल करने के लिए। तो ये यार ये साइट सीयर का मुझे बहुत खराब लगता है कि इसकी लोकेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा दूर आ जाती है। तो बस आपको यार 3 लोकेशंस दी जाएगी, 3 लोकेशंस में आपको एक छोटे छोटे पजल सॉल्व करने होंगे जो आपके फ़ोन पे आते हैं, और भाई उन 3 लोकेशंस पे जाके आपको एक ब्रीफ केस जो है उठाना पड़ता है। एंड that's it guys, आपका जो ये मिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो आपको वापस से 40,000 और 50,000 के बीच के रेंज में आपको पैसे मिल जाएंगे। अब यहाँ पे जो है मेरी लास्ट जो ब्रीफकेस है वो बची हुई है, और लास्ट ब्रीफकेस लेने के बाद आपको वापस से जो है वो $44,000 मुझे मिले। तो यहाँ पर 44,000 और मिले, पहले मुझे 42,000 मिले। गाइज ये बस इस हफ्ते के लिए है इस मिशन पे। सो यार इनका नॉर्मल जो पे है वो 24 या 22,000 25,000 के बीच में होता है, तो भाई इतने ही पैसे मिलेंगे। अब ये डबल मनी पे चल रहे हैं इसलिए मुझे इतने डबल पैसे मिल रहे हैं, तो भाई आपको इसका पूरा फायदा उठाना है। और गाइज मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि अगर इस पे जो है वो कूल डाउन लगता है, 5 मिनट का कूल डाउन लगता है, तो 5 मिनट में आप एक सिमियन का मिशन कर सकते हो या फिर एक रेस कर सकते हो ट्रिपल मनी और ट्रिपल आरपी की, ताकि यार आपका टाइम वेस्ट ना हो और पैसे आते ही रहे। भाई पैसे आपको इकट्ठा करने हैं ताकि आप एक ऑफिस ले पाओ। अब क्रिमिनल एंटरप्राइज चार्टर पैक अगर आपके पास होगा तो यार फ्री में आप जो है वो ऑफिस क्लेम कर लो अपना। बस आपको जो है अब एक वेयर हाउस खरीदना है, वो है स्मॉल वाला। अब स्मॉल वाला वेयर हाउस खरीदने के बाद उसमें होते हैं 16 क्रेट्स, और 16 क्रेट्स को भरने के लिए यार काफी कम टाइम लगेगा आपको। यहाँ पे मैंने जो है वो मेरा ऑफिस ले लिया है, और ऑफिस यार लेने के लिए भाई फ्री में फ्री में अगर आपको मिल रहा है तो भाई ये ऑफिस ले लो, बहुत काम की चीज़ है। और अगर नहीं मिल रहा है तो भाई 1 मिलियन आपको कलेक्ट करने पड़ेंगे। अब इसमें थोड़ा सा यार टाइम जा सकता है आपका। आप मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप जो है वो ट्रेजर हंट कीजिए, मैंने इस पे वीडियोस बना रखी है। आपको यार 600 टू 700 के तक मतलब मतलब 6 से 7 लाख तो वो ट्रेजर हंट से ही आप इकट्ठा कर पाओगे। और भाई अगर आप वेरिफिकेशन करते हो 2 स्टेप तो आपको और जो है वो आई गेस कितने हाफ हाफ मिलियन और शायद से मिल सकते हैं, तो भाई मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। तो एक बार आपने ऑफिस ले लिया तो भाई आपको जो है वो एक वेयर हाउस बाय करना है स्मॉल वाला। अब मैं यूजुअली रिकमेंड करता हूँ कि सबसे सस्ता वाला ले, लेकिन यार आपको जो बाय करना है वो है ये वाला जो मैं अभी बाय कर रहा हूँ, क्योंकि ये सबसे ऑफिस के आपके पास है। आप मीडियम वाला भी ले सकते हैं, लेकिन यार आपको मीडियम वाला नहीं लेना है, क्योंकि आपको स्मॉल वाला लेना है। अब स्मॉल वाला यार डिस्काउंट पे चल रहा है, तो भाई सबसे क्लोज जो आपके ऑफिस का है वही आप जो है वो वेयर हाउस ले लीजिए, क्योंकि यार ये आपको बहुत मदद करेगा। आप एक बार आपने वेयर हाउस ले लिया तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शंस मिलेंगे अपना वेयर हाउस भरने का। तो आपको हमेशा 18,000 वाली तीन क्रेट्स लेनी है। क्यों लेनी है? क्योंकि यार ये जो है वो सबसे ज़्यादा आपका टाइम खाएगा नहीं, और एक बार में आपकी तीन जो क्रेट्स है वो अपने वेयर हाउस में आ जाएंगे। अगर आप एक एक मतलब देखो फॉर एन एग्जांपल मैं आपको सीधी तरह से समझा देता हूं कि 16 क्रेट्स है आपके वेयर हाउस में, 16 की स्टोरेज है, राइट, 16 क्रेट की स्टोरेज है, तो आपको कितने मिशन करने पड़ेंगे? तीन क्रेट्स। अगर आपको जो एक टाइम पे अगर आप तीन क्रेट्स ला रहे हो, ठीक है, तो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और एक, मतलब आपको छह मिशन करने पड़ेंगे टोटल आपके पूरे वेयर हाउस को भरने के लिए। और अगर आप एक एक क्रेट यूज करते हो तो आपको टोटल सोलह मिशन करने पड़ेंगे, और अगर आप दो दो क्रेट लेके आते हो तो आपको टोटल आठ मिशन करने पड़ेंगे। तो ये काफी टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा आपको एकदम, मतलब जो आपको मतलब एकदम ईजी आपको लग रहा है टाइम आपका जितना भी कंज्यूम नहीं हो रहा है, कम से कम आपको टाइम लग रहा है, वो आपको तीन क्रेट्स करने हैं, यानी कि अठारह हज़ार के आपको तीन क्रेट्स आएंगे, उससे आपको यार ग्राइंडिंग करनी है और आपका जो ये वेयर हाउस है स्मॉल वाला वो भर देना है। अब इसको भरने के लिए आपको यार दो घंटे या फिर ढाई घंटे तो लग जाएंगे, तो आपको इसको एक बार फुल्ली भर देना है। तो ढाई घंटे में आपको ये करना है। और फिर यार अगर इस पर भी एक कूल डाउन है गाइस, एक बार आपने जो क्रेट ले ली तो उसके ऊपर भी पाँच मिनट का शायद कूल डाउन लग जाता है वापस से क्रेट सोर्स करने के लिए। तो आपको क्या करना है, इस पाँच मिनट में आप हेड हंटर और साइट सीयर कर सकते हो वापस से, क्योंकि यार आपका जो टाइम है वो वेस्ट नहीं होना चाहिए। और भाई इस पाँच मिनट में अगर आप एक भी बार जो है head hunter site site seer करोगे तो भाई आपको यार फोर्टी फोर थाउजेंड और फोर्टी टू थाउजेंड इतना तो मिलना पक्का है भाई, इतने मिलेंगे ही आपको। तो आपको वापस से जाना है अपने ऑफिस में, एक बार आपने जो तीन क्रेट्स जो सोर्स कर ली उसके बाद आपको वापस से ऑफिस जाना है और ऑफिस में वापस से वही जो क्रेट्स है वो सोर्सिंग स्टार्ट कर देनी है, जब तक आपके जो पूरा वेयर हाउस है वो फिल नहीं हो जाता। अब जो तीन क्रेट्स है आप पंद्रह क्रेट्स तक भर जाओगे और पंद्रह क्रेट्स तक अपना वेयर हाउस जो भर दोगे तभी तक आपको तीन मिशन मिल, तीन क्रेट्स आप भर पाओगे, ठीक है, जब तक आपके जो वेयर हाउस की स्टोरेज है वो फिफ्टीन नहीं हो जाती। तो लास्ट में आपको एक और एक मिशन करना पड़ेगा सिर्फ सिंगल क्रेट का बस, और फिर आपका जो ये वेयर हाउस है वो भर जाएगा। अब यहाँ पे जो है मैंने मेरा वेयर हाउस जो है पूरा भर लिया, मुझे एकदम ढाई घंटे ढाई घंटे तो लग गए भाई मुझे पूरा ये वेयर हाउस भरने के लिए। और ढाई घंटे यार आपको भाई स्टार्टिंग में बहुत लग रहा होगा, लेकिन यार मेहनत तो करनी पड़ेगी यार आपको स्टार्टिंग में, ताकि आप जो है वो kosatka ले पाओ। तो छः सात घंटे में यार बहुत हो गए आपका जो ये kosatka है उसको बाय करने के लिए। अब आपको अगर आपका कार को बेचना है तो यहाँ पे आपको इस लैपटॉप पे आना है और यहाँ पे आप देख सकते हो कि चार लाख और अस्सी हजार में आपका जो है वो पूरा कार्गो बिक रहा है। तो भाई आपको पूरा जो है वो चार सोलह क्रेट्स एक टाइम पे बेच देने हैं, आपको एक ही व्हीकल मिलेगा और आपको एक ट्रक मिल सकता है मे बी, या फिर आपको जो है वो वेलम प्लेन मिल जाएगा। अब यहाँ पे जो है मुझे वेलम वाला प्लेन वाला मिशन मिला था। अब यहाँ पे मैं आपको एक कॉशन दूंगा कि भाई इस प्लेन में को उड़ाते समय ना आप जो पोल्स और वो स्ट्रीट लाइट्स और फिर जो खंबे आते हैं उन सबका यार आप ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप उन सबका ध्यान नहीं रखोगे तो ये प्लेन यार वैसे ही काफ़ी स्लो है और ये स्लो होने के वजह से यार आप जो है वो टकरा टकरा कर आप गिर सकते हो और आपके 16 के 16 जो क्रेट्स है वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे at one time at a instant. So आपको जो है वो फ्लाइंग का बहुत इंपॉर्टेंट, आप चाहे तो यार हाई फ्लाई कीजिए बट यार जो खंबे और वो स्ट्रीट लाइट्स है उनसे आप बच के रहना, क्योंकि यार मैं दो बार ये वेयर हाउस भरा इस वाले कैरेक्टर पे और दोनों बार मैं हेडफोन नहीं लगाया था और मैं दूसरी तरफ देख रहा था, कुछ कर रहा था, तो मेरा स्ट्रीट लाइट से टकरा गया और मेरा जो ये प्लेन है वो सीधा नीचे गिर गया एंड that's it, मेरे साले के जो क्रेट्स है वो खत्म हो गए। तो भाई आपको ऐसे नहीं करना है, आपको ठीक से ड्राइविंग करनी है, आप, आपको ठीक से रास्ता देखना है कि भाई कहाँ पे जा रहा है और अपना आपको कार्गो जो है वो डिलीवर कर देना है। तो यहाँ पे सब जो ग्राइंडिंग है वो मैंने कर ली है गाइज, और मैं जो है मुझे ऑलमोस्ट मुझे कितने छः से सात घंटे लग गए मुझे इतने सारे पैसे जो है वो कलेक्ट करने के लिए फॉर the kosatka. और kosatka यार कोई बड़ी बात नहीं है, एक दिन में आप इसको ले सकते हो अगर आप सही से करते हो। तो अगर आपको kosatka लेना है तो आपको यार म्यूजिक लॉकर में जाना पड़ेगा, जहाँ पे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया कि कसिनो का जो मैप है, अपना मैप में जहाँ पे कसिनो होता है वहाँ पे एक गाने का सिंबल होगा, तो वहाँ पे जाके आपको जो है वो म्यूजिक मडराजो के साथ जो है वो एक कट सीन आपको देखना पड़ेगा और फिर उसके बाद जो है आप kosatka जो लेना स्टार्ट कर दोगे। आप देख सकते हो कि मेरे पास अभी कितने कितने मिलियन है, चार मिलियन है, ऑलमोस्ट पांच मिलियन डॉलर्स आ चुके हैं मेरे पास। मेरे पास पहले कितने थे, ढाई मिलियन डॉलर थे, वो पहले वाले अकाउंट के थे, और मैंने यहाँ पर जो है वो तीन मिलियन और कमा लिए। बस मैंने यार कार्गो सेल किया है, तीन बार मुझे कार्गो सेल करना पड़ा, तीन बार मैंने उसको भरा, तीन बार सेल किया। तो भाई ये तीन बार नहीं, ऑलमोस्ट दो बार मैंने किया, और दो बार करने के बाद साइट सी और हेड हंटर, हेड हंटर ने जो है वो मेरी काफ़ी हेल्प की इसके बाद। तो भाई आपको यही स्टेप्स जो है वो फॉलो कर रहे हैं और ये कट सीन आपको खत्म कर देना है। एक बार आपने ये कट सीन खत्म कर दिया, बस एक बात आप ध्यान रखिए कि अगर आपको इससे मिलना है म्यूजिक मद्राजो का जो कट सीन है वो ट्रिगर करना है, तो यहाँ पर जैसे ही आप म्यूजिक लॉकर में एंटर होगे तो भाई आपको जो है डेढ़ सौ डॉलर देने पड़ेंगे। अगर आप डेढ़ सौ डॉलर नहीं देते हो इस काउंटर पे, इस यहाँ पे जो रिसेप्शन है यहाँ पर आपको जो है वो डेढ़ सौ डॉलर देने पड़ेंगे एंट्री करने के लिए। तो आपको डेढ़ सौ डॉलर दे देने हैं और फिर आप जो है वो म्यूजिक मद्राजो के साथ जो है वो कट सीन कर पाओगे। एक बार आपने जो कट सीन खत्म कर लिया तो आपको वॉरस्टॉक पे आना है और kosatka आपका अनलॉक हो चुका होगा बाय करने के लिए। अब 2.2 मिलियन यार मेरे हो चुके हैं, तो मैं यहाँ पे सीधा जो है वो आपको बेस प्राइस पे kosatka ले लेना है और kosatka ले लेने के बाद आपका जो cayo perico heist का जो रास्ता है वो खुल जाएगा।
अब ये cayo perico heist पे मैंने पहले भी वीडियो बना चुके हो। अगर आपको अपने आपको मतलब करनी है cayo perico heist, अगर आप एकदम टोटल बिगिनर हो और आपने ये सारे जो स्टेप्स है वो फॉलो किए हैं मेरे, तो आप जो है kosatka जो है वो पक्का ले पाओगे एक दिन में वो भी। तो मैं यार एक्सपीरियंस था तो मुझे यार छः से सात घंटे लग गए मुझे बस kosatka लेने में। और भाई अगर आप मतलब एकदम बिगिनर हो तो भाई आपको ज़्यादा टाइम लग सकता है, मे बी दस घंटे एक दिन का भी आपको लग सकता है। लेकिन यार थर्सडे तक जो है ये डबल मनी पे चल रहा है, तो भाई आपको इसका पूरा फायदा उठाना है और थर्सडे तक जो है वो आप जो है सारा इससे ग्राइंडिंग कीजिए ताकि यार आपको ज़्यादा से ज़्यादा पैसे मिल पाए। तो बस आपको यही करना है और आपका जो kosatka है वो आपके पास आ जाएगा cayo perico heist के लिए। तो बस गाइज यही थी आज की वीडियो यार, ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो गई, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और भाई चैनल को मेरे सब्सक्राइब करते कर दीजिए। और अगर आपको चीप में गेम्स बाय करने हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, वहाँ उस वेबसाइट पे जाके आप जो है वो गेम्स जो है वो चीप में बाय कर सकते हैं। और अगर आपने मेरा DISCORD अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, DISCORD भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं गाइस आपसे अगली वीडियो में।